दोस्तों नमस्कार। आज बनाते हैं मटर पनीर। हम अपने मटर पनीर में आलू भी डालेंगे। सीजनल विंटर का नए आलू का खुशबू बहुत अच्छा होता है और यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बना था। लेंगे कुछ सीजनल सब्जियां भी। एक साथ पीस लेंगे कुछ काजू बादाम और दो टमाटर को। काट लेंगे पनीर स्लाइसेस में। ये कास्ट आयरन का पैन मुझे मेरे बच्चों ने रिसेंटली बर्थडे में गिफ्ट किया था, तो इसका आज इनॉग्रेशन करते हैं। लेंगे थोड़ा सा तेल और पनीर को फ्राई कर लेंगे ग्रीन चिली और जिंजर के जूलियंस में। फ्राई कर लेंगे छोटे टुकड़ों में कटे हुए आलू को भी। इसको हमने मैरिनेट कर रखा था नमक और हल्दी में। इसमें भी घी और तेल दोनों इकट्ठे गरम करेंगे और छौंक लगाएंगे जीरा का। डाल देंगे प्याज, बहुत ही बारीक कटे हुए। गोल्डन फ्राई करेंगे। ऐड करेंगे लहसुन और अदरक जो कि बारीक कटे हुए हैं। ऐड करेंगे बारीक कटे हुए हरा मिर्च। अब बारी है मसालों की। डालेंगे लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा सब्जी मसाला, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा धनिया और नमक, और इसे फ्राई कर लेंगे। ऐड करेंगे पीसी हुई टमाटर का पेस्ट को, जिसमें काजू बादाम भी मिक्स किया हुआ है, और इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे जब तक तेल और मसाला सेपरेट ना हो जाए।
मसालों का खुशबू यही समय निकल आता है बाहर। ऐड करेंगे गरम पानी ताकि कुकिंग प्रोसेस रुक ना जाए, थम ना जाए। चूँकि आलू जस्ट फ्राइड था और वो उबला हुआ नहीं था तो उसको हम पहले डालेंगे और साथ ही साथ डाल देंगे हरा मटर। थोड़ा सा सीजनिंग चेक करने का टाइम है। ऐड करेंगे फ्रेश क्रीम। हम फिर ऐड करेंगे फ्राई किए हुए पनीर। टाइम है ऐड करने का कसूरी मेथी और गरम मसाला। थोड़ी देर और उबालकर इसे हम गार्निश करेंगे बारीक कटे हुए धनिया पत्तों से। लीजिए तैयार है मटर पनीर। हम इसे जीरा राइस के साथ भी खा सकते हैं या ठंडी के दिन में पराठों के साथ खाने में बहुत अच्छा लगता है। ये गर्मा गर्म एक बहुत ही कॉम्फोर्ट डिश है और बहुत ही टेस्टी रेस्टोरेंट स्टाइल बना है। इसको जिंजर के जूलियन और ग्रीन चिलीज से गार्निश करेंगे और डालेंगे बारीक कटे हुए धनिया पत्ता। Thank you for watching. आप सभी का कमेंट बहुत बहुत रिक्वेस्टेड है। आप अगर कमेंट करेंगे तो हम लोग को प्रोत्साहन मिलेगा। Thanks a lot for watching this.